वेलकम टू नेक्स्ट एक जाओं आज है 29 सितंबर 2018 और 29 सितंबर 2018 से करेंट अपस्ट के जितने भी इंपोर्टन कुश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए लास्ट में मैं आपसे कुश्चन पूच आता हूं तो आप अनकेडमी का लर्निंग एप राउन लोड करके उस पर इंद्रेश सार्शी सार्च करके आप मेरे साथ अनकेडमी पर जुड़ सकते हैं वैसे मैंने अपनी अनकेडमी प्रफाइल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्सिन में भी दे दिया है तो आप उ बी ओप्सिन साइए आपको ये इमेज में दिखाई दे रहे हैं ब्लेक कलर के कुरते में यही है केजे अलफॉंस और इनों ने अभी हाली में राश्टी परेटन पुरुसकार प्रदान की हैं अभी आपको पता है परेटन दिबस मनाए गया 27 सितमर को और इसी दिन ये राश्तान और गुवार रहा है तो यह आपको याद रहना है आंदunya परेश नमरर एंपर है केरला सेकीट नमर पर हैं और राश्तान और गोअ समय होतों से तीसर नमर पर हैं तो इस कुष्शन से आपको इतनी जानकारी मिल जाती है कल के वीडियो और चार्गेट रखा था 45 आपने वो टार्गेट पूरा किया और बहुत सही टाइम से पूरा किया लेकिन मेरा टार्गेट यह है कि यह टार्गेट दिन में 12 बज़े तक पूरा हो तो आज की सुटू का हम फिर से टार्गेट रखते हैं 49,000 लाइक का अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगता है तब आप इस वीडियो को लाइक जरू किया करो और लाइक करने के बाद आपके पास जो भी स्टेडी रिलेटेट वाट्चाप और फेसोग ग्रूप हैं उनमें आप से वीडियो को सेर जरू कर दिया करो और मैं आपसे बोलता हूँ हर दिन मॉर्निंग में उटकर अपने लिए जरू करो cores करो चायए चोटा साय टर्गेट करो लेकिन हर दिन अपने लिए टर्गेट करो और पूरा दिन उस टर्गेट को अचीब करने में लगा दो आपकी लाइफ ऑ्टमेटिकली अच्छी हो जाएगी नएश कुशन है हाली में डाटा एनलेटिक्स और डिजी वारता के लिए उतकरश्टा केंदर कहां शुरू किया गया है तो अभी हाली में डाटा एनलेटिक्स और डिजी वारता के लिए उतकरश्टा केंदर केंदर कहां शुरू किया गया है नई दिलनी में यानि कि इस प्रद्यों की मंत्री रभी शंकर प्रसाद नहीं जो आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है रभी शंकर प्रसाद और इनों ने ही डाटा एनलेटिक्स और डिजी बारता के लिए उत्करश्टा केंदगी सुर्वास किये है नई दिल्ली में चलते हैं नेक्स कुशन नेक्स कुशन है हाली में UNGA के 73 में 70 में तपैंदिक पर उच्छे सतरी बैठक कहां आयोजित की गई है तो UNGA यानि की UNITED NATION GENERAL ASAMBLEY के 73 में 70 में तपैंदिक यानि की TB पर उच्छे सतरी बैठक आयोजित की गई है न्यू यॉर्क में तो इस कुशन का B आप्सिश है है प्रद्रिय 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 प् के जे अलफॉंस इनका नाम आप याद रखिए तो अतुल्य भारत मोबाल अप किसे ने लौँच की है के जे अलफॉंस नहीं यानि कि इस कुश्चन का बी ऑप्शन सही है आपको यह जो इमेज में दिखाई दे रहे हैं यही है के जे अलफॉंस और यह प्रजेंट टैम पर हमारे केंद्री यह परेटन मंत्री है अतुल्य भारत यानि कि इनक्रेडेवल इंडिया की एप लौँच कर दी गई है जिससे कि जितने भी परेटक इंडिया में आते हैं उनको कोई भी प्रॉब्लम ना हो इस एप में एक सबसे अच्छा फीचर यह है कि 24 x 7 चैटिंग का उप्सन है अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो आप अपना कुश्चन पूछ सकते हो या कोई भी क्वेरी है तो उसे आप पूछ सकते हो इस एप पर तो इंक्रीडबल इंडिया एप लॉंच की है के जे अलफॉब्लम ने चलते हैं नेक्स कुशन पर नेक्स कुशन है हाली में 200 रेबीज दिवस कम मनाय गया है तो अभी हाली में 28 सितंबर को 200 रेबीज दिवस मनाय गया है यानि किस कुशन का B option सही है रेवीज आप चानते हैं कुट्टे के काटने से रेवीज होता है तो रेवीज के बारे में चावुरुकता फैलाने के लिए और इसके बचाओ के लिए हर साल 28 सितंबर को 200 रेवीज दिवस मनाया जाता है अब इस question के option में मैंने दो और important day लिखे हैं एक तो 27 सितम्बर यह क्या है परेटन दिवस कली में आपको बताया था एक है 16 सितम्बर यह most important है ओजोन डे, world ozone day, 200 ozone परत संरच्छर दिवस भी कहते हैं से तो यह 16 सितम्बर को मरा जाता है इसके अलावा सेप्टम्बर में कौन सा important day होता है 8 सितम्बर और होता है World Literacy Day तो भो भी आपको याद रखना है तो इस question से आपको इतनी जनकारी मिलती है Next question है हाली में पराक्रम पर प्रदरसनी का उद्गाटन कहां किया गया है तो अभी हाली में पराक्रम पर प्रदरसनी का उद्गाटन कहां किया गया है जोदपूर में तो इस question का C options आईए राइस्तान के जोदपूर में यह पराक्रम पर प्रदरसनी का उद्गाटन किया है हमारे present time के प्रदानवंतरी से नरेंदर मोदी ने अच्छा ये पराक्रम पर प्रदंसनी है क्या तो 2016 में जो सर्जीकल स्ट्राइक होई थी उसी के लिए ये पराक्रम पर प्रदंसनी बनाई गई है जोधपुर में अब ये जोधपुर में मनाई गई है तो जोधपुर कहां पे है राइस्तान में राजस्तान में है तो आप मैप में देख लीजिए यह है राजस्तान राजस्तान की capital है जैपूर और जैपूर को क्या गहा जाता है पिंक सिटी राजस्तान की present time पे चीप निश्टर कोन है बसंदरा राजे और राजस्तान की present time पे governor कोन है कल्यान सिंग इतना आप राजस्ता का C options है अच्छा ये तिर्वनंत्पुर्म कहां पर है तो यह केरल की capital है तिर्वनंत्पुर्म और यहीं पर आठमा योग खेल championship शुरू हुआ है इसमें 12 Asian countries ने participate किया है और 12 Asian countries के 450 participants ने इसमें participate किया है अब यह तिर्वनंत्पुर्म में शुरू हुआ है तो आप map में देखे यह है केरला की capital है तिर्वनंत्पुर्म और अभी केरला में बहुत बहेंकर बाड़ा आई थी उस टाइम केरला बहुत ज़्यादा चर्चा में रहा था तो केरला की capital है तिर्वलनजपुरम, केरला के present time पे चीप निश्टर है पिनररी बिजियन और केरला के present time पे कवरनर कौन है पी सदासिव तो इतना आपको केरला के बारे में याद रखना है next question है हाली में भारत ने उजबेकिस्तान के साथ कितने समझोतों पर हस्ताचर किये हैं तो अभी हाली में भारत ने उजबेकिस्तान के साथ दो समझोतों पर हस्ताचर किये हैं यानि कि इस question का C options है अच्छा ये दो समझोतों पर हस्ताचर तो कर दिये इंडिया ने लेकिन आपको पता होना चाहिए कि ये दो समझोत्य हुए किस फिल्ड में है तो पहला फिल्ड है E-Governance और दूसरा है ICT ICT यानि कि Information and Communication Technology तो ये दो फिल्ड है और इनी दो फिल्ड में उजवेकिस्तान के साथ इंडिया ने दो समझोत्य किये अब ये समझोत्य हुए हैं उज उजवेकिस्तान की Capital है तासकन्त उजवेकिस्तान की Currency है उजवेकिस्तानी सोम और उजवेकिस्तान की Present Time पर Prime Minister कौन है अब्दुल्ला अरीपो इतना आप उजवेकिस्तान के वारे में याद रखेए नहीं सुषने हाली में BSF का महानेदेसक किसे निउट किया गया है तो अभी हाली में रजनी कांत मिस्रा को BSF का नया महानेदेसक निउट किया गया है यानि कि इसुषन का A-Optence आई है यह जो आपको image में दिखाई दे रहे हैं यही है रजनी कांत मिस्रा और ये अब BSF के नए माहने देशक बने हैं अच्छा इससे पहले ये SSB के अद्यच थे SSB के ये अद्यच थे लेकिन अब ये BSF के नए माहने देशक बन गए है नेश कुशन है हाली में लोगपाल खोज समिति का अद्यच किसे बनाए गया है तो अभी हाली में लोगपाल खोज समिती का अध्यच बनाए गया है रंजना प्रकास देशाई को जस्टिस रंजना प्रकास देशाई को लोगपाल खोज समिती का अध्यच बनाए गया है यानि किस कुश्यन का? A options आई यह यह जो आपको image में दिखाई दे रही है यही है जस्टिस रंजना प्रकास देशाई और इनी को बनाए गया है लोगपाल खोज समिती का अध्यच अच्छा आपके माइड में जरूर आ रहा होगा कि यह लोगपाल खोज समिती है क्या तो जो लोगपाल बनाए जाएगा उसके लिए अध्यच कौन होगा उसमें कौन-कौन मेंबर होंगे इनके नाम सज़ेष्ट करने के लिए यह एक आठ सदसी समिती बनाए गई है और इसका नाम है लोगपाल खोज समिती और इसकी अध्यच बनी है जस्टिस रंजना प्रकास देशाई इनका नाम आप फ्याद रखिए चलते हैं नेक्स कुशन पर नेक्स कुशन है हाली में सबरी माला मंदर में महलाओं के प्रवेश की अनुमति किस ने दी है तो अभी हाली में सबरी माला मंदर में महलाओं के प्रवेश की अनुमति दी है Supreme Court ने, यानि कि इस question का C options आईए, अब यह जो मंदिर है, सबरी माला मंदिर, यह आपके लिए most important है, तो आपको पता होना चाहिए कि सबरी माला मंदिर है कहाँ पर, तो यह केरल में है सबरी माला मंदिर, और यहाँ पर पहले केवल पुरुसों को जाने की परमीशन थी, लेकिन अब सुप्रीम कोट ने मैला को भी इस मंदिर में जाने की परमीशन दे दी है अब यह केरल में है, तो केरल से दो most important question मनते हैं एक पूचा जाता है कि पेरियार बंजीव परमीशन कहाँ पर है, यह कुशन बहुत बार रेपीट हुआ है, तो आप याद रखी पेरियार बंजीव परमीशन है केरल में और दूसरा सबसे most important question है कि सांत गाटी कहाँ पर है, तो यह भी केरल में है, दो गाटियां बहुत पूचे जाते हैं सांत गाटी और फूलो की गाटी सांत गाटी केरल में है और फूलो की गाटी कहाँ पर है उत्तराखरण में, तो जब भी केरल का नाम आपके सामने आए, तो आपको यह दो कुशन रिवाइच कर लेने हैं, सांत गाटी और Pillarmentioned ये दोनों ही केरल में है Next Question है तो अभी हाली में आर्थिक सुतनता सुचकंग वें भारत कौन सी थान पर रहा है तो अभी हाली में आर्थिक सुतनता सुचकंग यानि कि Index of Econom Freedom में भारत 96 में इसतान पर रहा है यानि कि 96 प्लेस पर रहा है इंडिया तो इस question का C options है यह अच्छा लास्ट यर इंडिया 98 वे नमबर पे था यह 162 देशों में इंडिया 96 वे नमबर पे रहा है इस बार अच्छा इंडिया तो 96 वे नमबर पे रहा है तो पहले पे कौन रहा है यह पता होना चाहिए पहले पे रहा है हॉंग कॉम और दूसरे पे रहा है सिंगापूर तो यह पहले दूसरे आपको याद रखने है लेकिन इंडिया की position most important है तो इंडिया इस बार 96 वे नमबर पे रहा है अब लास्ट वीडियो की question का answer लास्ट वीडियो में आपसे question पुचाता कि हाली में जन्ध question के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो क्योंकि जो चीजिए आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं बूलते अब आपके लिए आज का question आपके लिए आज का question है हाली में 200 परेटन दिवस कम मनाय गया है चार option दिए गए हैं इनम लाबा हम अमारे Facebook page पर previous year की question daily post करते हैं तो आप Facebook पर next exam सार्च करके हमारा Facebook page join कर सकते हैं क्योंकि previous year की question आपको बहुत ज्यादा help करते हैं अगर आपको किसी question में कोई problem होती है या आपको अपने career से related भी कोई भी problem है तो आप Instagram पर IndresRC Instagram पर IndresRC सार्च करके आप मेरे साथ दिसकस कर सकते हैं आज की वीडियो का target आप जरूर रियाद रखना आज की वीडियो का target है 49,000 लाइक का तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तब आप इसे like और share जरू करना तो यह था आज का हमारा career enterprise का वीडियो आपको यह वीडियो कैसा लगा please comment box में जरूर बताना और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो इसे आप subscribe जरू कर लेजिए आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी जब भी आप से subscribe करेंगे बरावर में एक bell icon मन के आएगा आप उस bell icon पर जरू क्लिक कर लें जिससे कि आपको daily morning में कर enterprise की वीडियो मिलती रहे next exam always with you thanks for watching